हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। कुछ ही दिनों पहले आरबीआई की तरफ से एक प्रेस रिलीज को जारी किया गया था, जिसमें आरबीआई ने कहा था कि Paytm पेमेंट बैंक और उससे जुड़ी हुई जो भी सर्विसेज हैं उसे आप 29 फरवरी 2024 के बाद में इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। इस संबंध में मैंने भी आप सभी के लिए एक वीडियो प्रोवाइड करवाई थी, जिसमें मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी थी कि किन किन सर्विसेज को आप 29 फरवरी 2024 के बाद में इस्तेमाल कर पाएंगे और कौन कौन सी सर्विसेज हैं जिसे आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, जिस पर आरबीआई ने पूरी तरीके से रोक लगा दी है। इस संबंध में आरबीआई की तरफ से एक और नया अपडेट जारी कर दिया गया है। 29 फरवरी 2024 जो कि पहले इसकी लास्ट डेट थी, इस डेट को एक बार फिर से आरबीआई ने एक्सटेंड कर दिया है, आगे बढ़ा दिया है। यहाँ पे एक नई डेट आरबीआई के द्वारा जारी कर दी गई है। अब इस नई डेट तक आप Paytm पेमेंट बैंक या फिर उससे जुड़ी हुई जो भी सर्विसेज है उनका इस्तेमाल आप कर पाएंगे। और इस नई डेट के बीच जाने के बाद में अगर आरबीआई कोई नई डेट फिर से जारी नहीं करता है तो उसके बाद में आप इन सर्विसेज को इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। अब ये नई डेट कौन सी है और ये नया अपडेट क्या है, इसी के बारे में आज की इस वीडियो में बात करेंगे। अगर आप एक paytm यूज़र हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर वॉच करते रहिएगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ऑल पे दबाकर जरूर सेट कर लें, ताकि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि इस समय आप अपनी स्क्रीन पर देख पाएंगे, आरबीआई की वेबसाइट के ऊपर एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस नोटिफिकेशन को जब आप डाउनलोड करके रीड करेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे एक नई डेट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। 15 मार्च 2024 एक नई डेट यहाँ पे आरबीआई की तरफ से मेंशन की गई है। यानी Paytm पेमेंट बैंक और उससे जुड़ी हुई जो भी सर्विसेज हैं उसे आप 29 फरवरी 2024 की बजाय 15 मार्च 2024 तक आप इस्तेमाल कर पाएंगे। और इसके बाद में अगर आरबीआई इस डेट को आगे नहीं बढ़ाता है तो 15 मार्च 2024 ही इसकी लास्ट डेट रहेगी और इसके बाद में Paytm पेमेंट बैंक और उससे जुड़ी हुई जो भी सर्विसेज हैं उसे आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। अब अगर आपको नहीं पता है कि Paytm पेमेंट बैंक के अंदर कौन-कौन सी सर्विसेज बंद होने वाली है, क्या-क्या बंद होने वाला है और कौन-कौन सी सर्विसेज पहले की तरह चालू रहेंगी, तो उसके लिए आप पिछली वीडियो को जाके जरूर वॉच कीजिएगा। इस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में भी दे दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। इस वीडियो को देख करके आपको पता चल जाएगा कि Paytm पेमेंट बैंक के अंदर कौन-कौन सी सर्विसेज हैं जो कि बंद होने वाली है और किन-किन सर्विसेज को आप पहले की तरह इस्तेमाल कर पाएंगे। तो आरबीआई ने यहाँ पे एक नई डेट जारी कर दी है। अब आप 15 मार्च 2024 तक पहले की तरह अपने Paytm पेमेंट बैंक या फिर उससे जुड़ी हुई सर्विसेज को इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत यहाँ पे आपको नहीं होने वाली है। लेकिन 15 मार्च 2024 के बाद में अगर ये डेट आगे नहीं बढ़ती है तो फिर यही इसकी लास्ट डेट रहेगी और इस डेट तक आपको आपके वॉलेट में अगर कोई बैलेंस है या फिर Paytm पेमेंट बैंक का अगर आपका अकाउंट है, करंट अकाउंट है या फिर सेविंग अकाउंट है, तो उसमें जो भी आपका बैलेंस पड़ा हुआ है या फिर फास्टैग के अंदर आपका कोई बैलेंस पड़ा हुआ है तो उसको या तो आप यूटिलाइज कर लीजिए या फिर आप अपने बैलेंस का विड्रॉल भी कर सकते हैं। इसमें आपको किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। आपका बैलेंस कहीं पे भी जाने वाला नहीं है। आप अपने बैलेंस को यूटिलाइज भी कर सकते हैं और विड्रॉल भी कर सकते हैं।
साथ ही साथ अगर आपका Paytm payment bank के अंदर जो अकाउंट है उस पर भी इसका सीधा सीधा इफेक्ट पड़ने वाला है। 15 मार्च 2024 के बाद में इसका भी आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो आप किसी थर्ड पार्टी दूसरे बैंक का यूज़ कर सकते हैं, किसी अन्य बैंक में आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, वहाँ पे उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो आपका Paytm payment bank का इस्तेमाल है उसमें आप 15 मार्च 2024 के बाद में किसी भी तरीके का टॉपअप या फिर कोई भी क्रेडिट है या फिर डिपॉजिट है वो आप नहीं कर पाएंगे। यानी Paytm payment bank account आप यूज़ नहीं कर पाएंगे और उसके अंदर जो भी सर्विसेज आती हैं वो भी आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो अगर आप एक paytm यूज़र हैं, आपका Paytm payment bank के अंदर अकाउंट है या फिर Paytm payment bank से जुड़ी हुई सर्विसेज को आप इस्तेमाल करते हैं, तो आरबीआई की तरफ से यहाँ पे इसकी डेट के संबंध में एक नया अपडेट जारी कर दिया गया है। 29 फरवरी 2024 की बजाय अब आप 15 मार्च 2024 तक Paytm payment bank और उससे जुड़ी हुई सर्विसेज को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको इसी नए अपडेट के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी है। इस नए अपडेट के बारे में आप सभी को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी है। उम्मीद है आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में भी शेयर कीजिए। वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो comment बॉक्स में जरूर लिखिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।